नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आज पर। सो एक नई डेवलपमेंट सामने आई है। pakistan के पड़ोसी मुल्क ईरान ने उनकी जो इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई है उसको एक बार के लिए सस्पेंड कर दिया है, जिसका परिणाम ये हुआ है कि pakistan का जो प्रोविंस balochistan है, जो कि ईरान के साथ बॉर्डर शेयर करता है, वहाँ पर अब हमें बिजली की सप्लाई देखने को नहीं मिल रही है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे the Tribune की ये वाली खबर है, Iran suspends power supply to Pakistan. ये जस्ट आज से एक दिन पहले हमारे सामने खबर सामने आई थी। इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि आखिर क्या वजह है जिसकी वजह से ईरान के द्वारा ये पावर सप्लाई को निलंबित किया गया है और pakistan की ओवरऑल जो एनर्जी क्राइसिस है उसके बारे में भी हम लोग ब्रीफली आपके साथ चर्चा करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं अथवा मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं using this particular Telegram channel जो कि आपके सामने हमने दिया हुआ है। ऑल राइट, सो पिछले महीने की शुरुआत की बात है, ये वाली डेवलपमेंट सामने आई थी कि pakistan में जो एनर्जी क्राइसिस है वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कि उनको अपने शॉपिंग मॉल्स, अपनी मार्केट्स जो हैं वो जल्दी बंद करनी पड़ रही थी। लगभग साढ़े आठ बजे के आसपास pakistan ने कहा कि हम लोग इसके बाद जो है वो शॉपिंग मॉल्स को ओपन नहीं करेंगे। ऐसा इसलिए था because pakistan में जितनी भी बिजली जनरेट होती है it is mostly generated by using imported oil, और क्योंकि उनकी इकोनॉमिक क्राइसिस काफ़ी चल रही थी जिसकी वजह से वो तेल को इम्पोर्ट नहीं कर पा रहे थे, तो उनकी ये जो इकोनॉमिक क्राइसिस थी एनर्जी क्राइसिस में भी बदल चुकी थी। बल्कि हालात इतने बिगड़ चुके थे कि pakistan की जो पीएमओ की मीटिंग्स हैं उसमें भी हमें बिजली देखने को नहीं मिल रही थी। ये देखिए, लाइट बंद करके हुई कैबिनेट बैठक, सिर्फ एक महीने की विदेशी मुद्रा भंडार बाकी रह गया था, ये इनकी स्थिति हो चुकी थी। और उसके बाद जस्ट पिछले महीने के एंड में हमने देखा कि पूरे pakistan में एक नेशन वाइड पावर आउटेज देखने को मिली थी, पूरे pakistan में बिजली चली गई थी। उसके पीछे कारण क्या था कि इन्होंने बेसिकली बिजली को बचाने के लिए एक रात, संडे की रात को अपनी जो लो यूजेज आवर्स होते हैं तो फ्यूल कंजर्व करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी को ऑफिशियल्स के द्वारा खुद ही बंद कर दिया गया। लेकिन जब अगले दिन मॉर्निंग उसको इन्होंने रीस्टार्ट करने की कोशिश करी, the technicians were unable to boot up the system all at once after day break. तो ये एक बहुत बड़ा मतलब इनके ऊपर जोक बन गया कि आपसे जो है वो वापस अपनी ही ग्रिड को रीस्टार्ट किया नहीं जा रहा है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम थी जो कि pakistan फेस कर रहा है, because overall इनकी जो एनर्जी क्राइसिस है वो यहाँ पे शांत नहीं हुई थी। एंड इसके बाद pakistan ने जस्ट अभी स्टार्ट ही किया था सोचना कि किस तरीके से हम लोग हमारी एनर्जी सेविंग को कर सकते हैं। इसमें इनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं आसिफ जी, इन्होंने कहा कि 20% of the government workforce work from home on a rotation basis, तो हम लोग 26 बिलियन रुपए को सेव कर सकते हैं। और उसके अलावा इन्होंने ये भी कहा कि अब हम जो है धीरे धीरे एनर्जी एफिशिएंट फैंस और बल्ब्स को भी लेकर आएंगे, वुड सून बी इंट्रोड्यूस, जिससे जिसके चलते हम लोग 38 बिलियन रुपीज़ के आसपास को यहाँ पे सेव कर पाएंगे। लेकिन ये डेवलपमेंट्स अभी सामने आ ही रही थी कि अब pakistan के सामने एक और नया झटका आ चुका है। ईरान जो pakistan का पड़ोसी मुल्क है, इनके द्वारा बेसिकली पावर सप्लाई को सस्पेंड कर दिया गया है।
अब सबसे पहले तो यहाँ पर आप इस पर्टिकुलर मैप को देखेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि दिस इज़ द एरिया जहाँ पर बेसिकली ईरान और pakistan का जो बॉर्डर है ये शेयर होता है। और यहाँ पर आपको मालूम होगा कि pakistan का जो प्रोविंस आता है जिसको कि हम लोग balochistan के नाम से जानते हैं, तो ये आप यहाँ पे देख पाएंगे इस एरिया को जो कि डायरेक्टली इसके साथ ईरान के साथ बॉर्डर शेयर करता है, इसको माकरान डिवीजन के नाम से जाना जाता है और ये balochistan प्रोविंस का एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन माना जाता है। दिस इज द एरिया जो यहाँ पर रेड कलर में मार्क्ड है, ये वाला एरिया आपका माकरान डिवीजन है and this is the eastern component of the larger Makran region shared between Pakistan and Iran which is located in southern Balochistan along the Gulf of Oman coast. तो ये आपका गल्फ ऑफ ओमान है जहाँ पर आपको ये माकरान डिवीजन देखने को मिलती है। ये ईरान है, ये pakistan है और ये pakistan के ही अंदर आने वाली balochistan की माकरान डिवीजन है। तो ये माकरान डिवीजन को बेसिकली ईरान जो है वो काफ़ी लंबे टाइम से बिजली की सप्लाई किया करता था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सडनली उस बिजली की सप्लाई को ईरान के द्वारा अब निलंबित कर दिया गया है। पावर सप्लाई जो इनके बड़े-बड़े शहर हैं इस पर्टिकुलर डिवीजन में आने वाले, स्पेशली तुर्बत की बात करें, पंजगुर की बात करें और ग्वादर जिसका नाम I am sure आपने सुना होगा, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं of Pakistan Makran division, they have been badly affected after Iran suspended power supply to these areas. Iran के द्वारा लगभग 100 मेगावाट के आसपास की बिजली है जो कि इस माकरान डिवीजन को दी जाती थी, वो भी इसलिए बिकॉज आज से कई साल पहले से ही जो यहाँ पे ग्रिड बनी हुई है वो ईरान की ही बनी हुई थी, तो ईरान ही इनको बिजली एक्सपोर्ट कर रहा था और pakistan ने यहाँ पर अपनी नेशनल ग्रिड को एक्सटेंड नहीं किया था। मतलब कि जो ये वाले इलाके हैं ये इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई के लिए अभी तक आज दिन तक भी ये ईरान के ही ऊपर डिपेंडेंट थे। और जब pakistan के बहुत ज़्यादा मिन्नतें करने के बाद उन्होंने कहा कि प्लीज़ इस बिजली को वापस रिस्टोर कर दीजिए, तो ईरान के द्वारा केवल 20 मेगावाट ऑफ पावर को ही रिस्टोर किया गया for Makran after Pakistan officials contacted them for power restoration. सवाल ये आता है कि किस बेसिस पे इनके द्वारा इस बिजली को काटा गया है, तो ये काफ़ी सरप्राइजिंग है कि ईरान ने यहाँ पे कोई भी रीज़न नहीं दिया है। कई सारी स्पेकुलेशन सामने आ रही हैं कि शायद क्योंकि pakistan ने ब्लेम किया है ईरान को, जो उनके कंट्री में तहरीक तालिबान के अटैक्स हो रहे हैं उसकी वजह से कुछ ना कुछ एंगल शायद हो सकता है, या फिर ये कि, अ, क्योंकि ईरान अक्सर बोलता रहता है कि pakistan में आपको कई सारे टेररिस्ट देखने को मिलते हैं, तो शायद अ, वहाँ पर थोड़ी अनबन देखने को मिल रही है। लेकिन ओवरऑल कोई भी रीज़न सामने नहीं आया है। Iranian officials have not given the reason for reducing 80 megawatt of electricity to Makran. और ये काफ़ी सरप्राइजिंग इसलिए भी बन जाता है बिकॉज पिछले साल जून के महीने में दोनों देशों के बीच में एक हाई लेवल मुलाकात हुई थी जिसमें कि ये निर्धारित किया गया था कि ईरान जो है वो pakistan को 104 मेगावाट का और इलेक्ट्रिसिटी है जो कि देने वाला है on top of the 100 megawatt जो कि ईरान ऑलरेडी देता है। तो pakistan ने रिक्वेस्ट करी थी कि आप 100 जो दे रहे हैं उसके साथ आप 100 मेगावाट और दीजिए, लेकिन सडनली अब यहाँ पर उनकी जो एग्जिस्टिंग 100 मेगावाट थी उसको भी ईरान के द्वारा सस्पेंड कर दिया गया। आप इनफैक्ट देखेंगे तो यहाँ पर जो ग्वादर डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल हैं मुजीबुर रहमान कम्बरानी, इन्होंने तो जनवरी 26 को ये ऐलान कर दिया था। इन्होंने पहले पब्लिक को जाकर कहा कि भाई ग्वादर के इलाके में 1 मार्च से हमें ज़्यादा बिजली देखने को मिलने वाली है। उसके बाद इन्होंने सोशल मीडिया पे ट्वीट भी कर दिया कि हमें ग्वादर में अब 24/7 पावर सप्लाई मिलने वाली है 1 मार्च 2023 से, जिससे कि हमारी इंडस्ट्री, टूरिज्म और रियल एस्टेट बिजनेस को काफ़ी अच्छी बढ़त मिलेगी। लेकिन अब इनके सामने ये वाली डेवलपमेंट सामने आ चुकी है। इनफैक्ट pakistan यहाँ पर जो जीवानी के नाम से एक कोस्टल सिटी है, यहाँ से लेकर के ग्वादर तक इन्होंने एक 132 केवी की ट्रांसमिशन लाइन को भी अप्रूव कर दिया था, जिसमें कि कहा था कि ये लगभग लगभग 2322 मिलियन पाकिस्तानी रुपीस का खर्चा करेंगे for the construction of the transmission line. लेकिन अब ये वाला झटका इनके सामने आया है। देखते हैं क्या होता है, बट this, अ, एक चीज़ ज़रूर है कि ईरान ने यहाँ पे कोई भी रीज़न नहीं दिया है pakistan की इस बिजली सप्लाई को सस्पेंड करने का। आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले साथियों एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि Testbook आपके लिए लाया है SuperCoaching, जिसमें कि आप लोग अपने घर बैठ के जीएस कोर्सेज, ऑप्शनल कोर्सेज और सीसैट कोर्सेज सभी की तैयारी कर सकते हैं, और वो भी मात्र 30,000 रुपीज़ में अगर आप लोग मेरा कोड Anirudh यूज़ करते हैं। इसमें आपको अलग-अलग टीचर्स के super courses including my own science and tech course भी अवेलेबल करवाया जाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and.